नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका GyanVeda चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे फिनो पेमेंट्स बैंक के आईपीओ के बारे में। आईपीओ ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, फर्स्ट डे रिटेल कैटेगरी में ओवर सब्सक्राइब भी हो गया। अब प्रश्न ये है कि अभी जिन्होंने Apply नहीं किया, क्या वो Apply करना चाहिए? अगर किया और हमें मिल गया तो कितना फायदा हो सकता है? मिलने के बाद हमें इसको बेचना है या होल्ड करना है, इसके हम जवाब जानने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो जो है हमारे रिसर्च और एनालिसिस का नतीजा है, इसको कोई भी रिकमेंडेशन या सिफारिश आप मत मानिए। फिनो पेमेंट्स बैंक का जो बिजनेस है वो 2017 से शुरू हुआ। ये एक फिनटेक कंपनी है जिनका ज़्यादातर बिजनेस डिजिटल फॉर्मेट में होता है। ये वित्तीय उत्पाद और सेवाएं प्रदान करती है और इनका व्यापार जो है लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब सर्विसेज की बात जब हम करते हैं तो सेविंग्स अकाउंट है, करंट अकाउंट है, डोमेस्टिक रेमिटेंसेस है, जमा और निकासी पैसों का करते हैं ये माइक्रो एटीएम के द्वारा। इनके प्रीपेड और डेबिट कार्ड भी मार्केट में है। मोबाइल वॉलेट और नकद का प्रबंधन करने की सेवा ये प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद कुछ बीमा का रेफरल भी ये करते हैं। अब इनकी कमाई कहाँ कहाँ से होती है? कमाई के लिए ये लोग जो प्रोडक्ट का कमीशन है उसका जरिया अपनाते हैं, मतलब जो referral bonus type of commission मिलता है ये इनको मिलता है। जो बीमा के लिए मिलता है, गोल्ड लोन किसी को चाहिए तो ये लोग रेफर करते हैं, किसी का रिचार्ज किया, बिल भुगतान किया तो इसके अंदर से जो कमाई आती है जो कमीशन के द्वारा ये इनको मिलती है। अब इनकी कुछ ताकत वाली क्यों या स्ट्रेंथ बोल सकते हैं, इनको टेक्नोलॉजी का काफी सारा एडवांटेज है, एडवांस टेक्नोलॉजी ये लोग यूज करते हैं। और बाकी गवर्नमेंट भी डिजिटल पहल कर रही है, इसकी भी एक संभावना है कि ये काफी अच्छी ग्रोथ भविष्य में कर सके। दूसरी बात है कि रिसेंटली इस कंपनी में अपना मुनाफा भी दिखाना शुरू किया है और इनका एडवर्टाइजमेंट का जो खर्चा है वो कम है, पेटीएम से तो काफी काफी कम है परसेंटेज वाइज। कंपनी अच्छे दिख रही है, प्रॉफिट में भी दिख रही है, बट यहाँ पे कड़ी टक्कर है। एयरटेल का पेमेंट बैंक है, जियो का है, उसके बाद इंडिया पोस्ट है, पेटीएम तो सबसे तगड़ा कॉम्पिटिटर है, एनएसडीएल का भी पेमेंट बैंक मार्केट में है। तो इन सभी के साथ इसको कंपटीशन करना है। अगर किसी ने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज रिक्वेस्ट है आपको कि सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, तो आपका भी फायदा होगा, दोस्तों का भी होगा। बेल आइकन दबाइए तो नोटिफिकेशन का आपको लाभ मिलेगा नए नए वीडियो के टाइम पे। अब जो आईपीओ आया है फिनो पेमेंट्स बैंक का, उसका क्या डिटेल्स है तो 1200 करोड़ का एक आईपीओ है। हर एक शेयर की फेस वैल्यू होगी दस रुपया। एक चौथाई अमाउंट जो 300 करोड़ है वो फ्रेश इश्यू है, बाकी से बाकी के जो 900 करोड़ है वो ओएफएस द्वारा प्रमोटर्स के पास जाएंगे। ये शेयर्स लिस्ट होंगे एनएसई, बीएसई दोनों जगह।
अगर आपको आवेदन करना है तो दो टाइप के इन्वेस्टर्स होते हैं। कुछ लोगों को शॉर्ट टर्म करना है अल्पावधि के लिए, उनको सिर्फ Listing Gain देखना है, तो उनको क्या देखना है, सिर्फ Grey Market Premium. अभी तो ये थोड़ा बहुत है, अगर मान लीजिए अगले एक दो दिन में Grey Market Premium अच्छा खासा बढ़ गया तो आप लास्ट डे पे सब्सक्राइब करके चांस ले सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म के जरिए सोचना है इसमें तो क्या देखना चाहिए, एक तो है कि इसको टेक्नोलॉजी का एडवांटेज है तो ये अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स ला सकते हैं। अभी ये मुनाफा भी दिखाना शुरू किया है, नए नए प्रोडक्ट और सर्विसेज ये कंपनी लेके आएंगी भविष्य में, तो इसका भी इसको फायदा होगा और इन्वेस्टर्स को भी होगा। इस इंडस्ट्री का भी Growth रेट अभी अच्छा है और कंपनी भी अच्छा Growth दिखा रही है, तो Growth की अच्छी खासी संभावना हमें दिखती है। मगर सब कुछ अच्छा ही है ऐसा नहीं बोल सकते, कुछ जोखिम भी हमें उठानी पड़ेगी। जैसे हमें अभी लगता है कि जिस प्राइस पे आईपीओ आया है ये थोड़ा महंगा लग रहा है हमें, मतलब इसका कंपनी का जो वैल्यूएशन दिख रहा है मार्केट में वो भी महंगा हमें लगता है। और दूसरी पेटीएम की जो कंपटीशन है वो तो मार्केट में है, पेटीएम का आईपीओ भी आ रहा है और उसका एडवर्टाइजिंग का भी खर्चा बहुत ज़्यादा है, इससे ज़्यादा। उसके बाद सरकारी नीति अभी तो अनुकूल है, अगर फ्यूचर में कुछ डिफरेंस आ जाते हैं इसमें तो उसकी भी एक जोखिम हमें लेनी पड़ सकती है। अब आईपीओ की मेन डिटेल्स पे एक बार देखते हैं कि आईपीओ स्टार्टिंग डेट है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर, दो नवंबर पर खत्म होने वाला है। लोअर प्राइस है पाँच सौ साठ रुपये और पाँच सौ सतहत्तर इसकी हाईएस्ट प्राइस है, मतलब उस पर ही आपको लगाना पड़ेगा। एक लॉट में पच्चीस शेयर होंगे तो रिटेल कैटेगरी में कम से कम आपको एक लॉट लगाना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप तेरह लॉट लगा सकते हैं। अलॉटमेंट अगर आपको हो गया तो नौ तारीख तक होनी चाहिए। दस तारीख को जिनको अलॉटमेंट नहीं हुए उसका रिफंड स्टार्ट हो जाएगा। डीमैट में ये ग्यारह तारीख को आने की एक्सपेक्टेशन है और लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन बारह नवंबर की है। ये चेंज भी हो सकता है हल्का सा। अगर आपको आईपीओ मिले ना मिले तो लिस्टिंग के बाद आपको क्या करना चाहिए एज ए गुड इन्वेस्टर, तो आपको इस कंपनी का परफॉर्मेंस देखते रहना है, ये कैसे करनी है, मतलब भविष्य में आप सोच सकते हैं कि इन्वेस्ट करना है नहीं है। दूसरी चीज़ है कि इसके कॉम्पिटिटर्स कौन है, उसमें इन्वेस्ट करने के चांसेस आपको है क्या, तो किसमें अच्छा investment हो सकता है आप ये डिसाइड कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको mutual fund द्वारा इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो उसके भी कुछ ऑप्शंस है। सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए तैयार रहिए तो आपको वो नोटिफिकेशन भी मिल जाएंगी। Mutual fund में आपको चाहिए तो उसके भी वीडियोस काफ़ी सारे चैनल पे ऑलरेडी है। GyanVeda चैनल आपके लिए ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस लेके आएगा, निवेश, mutual fund, स्टॉक्स है, आईपीओ है, बीमा है, इनकम टैक्स है। तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करके बने रहिए। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी दबाइए, आपका और आपके दोस्तों का भी फायदा इसमें ज़रूर होगा। अगर आपके मन में कुछ प्रश्न है, सजेशंस है और आप investment के लिए कुछ और वीडियोस चाहते हैं तो हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए, तो हम कोशिश करेंगे आपके लिए नई-नई जानकारी लेके आने की। आपकी इन्वेस्टिंग की जर्नी हैप्पी हो। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।